Hello, welcome to my channel. Future में कोई भी नोटिफिकेशन के लिए प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सो, आज हम बात कर रहे हैं आयुर्वेदिक एग्ज़ाम के बारे में HPSSC जिसका पोस्ट कोड है सेवन डबल नाइन के बारे में, जो रिसेंटली ही जो जनवरी तीन को, जनवरी three two thousand twenty one को हिमाचल प्रदेश में कंडक्ट हुआ है। टू सेशन में कंडक्ट किया गया है, इवनिंग सेशन में और मॉर्निंग सेशन में। जो ये पोस्ट सेवन डबल नाइन है, ये एट्टी वन आयुर्वेदिक फार्मासिस्ट के लिए जो है वो हेल्ड करवाई गई है हिमाचल में। तो आज हम जो बात कर रहे हैं वो हम Expected कट ऑफ के बारे में बात कर रहे हैं, जो आयुर्वेदिक फार्मासिस्ट की सेवन डबल नाइन पोस्ट की कट ऑफ जारी की जा सकती है। सो ये कट ऑफ मेनली डिपेंड्स करती है थ्री रीजंस के ऊपर या थ्री पॉइंट पे मेनली कट ऑफ जो है वो डिपेंड करती है। कितने जो है वो स्टूडेंट्स ने अपीयर किया है एग्ज़ाम या कितने बच्चों ने जो है वो एग्ज़ाम में अपीयरेंस दिखाई है। सेकंड वन जो है डिपेंड करती है कि कितनी वैकेंसी जो है वो हिमाचल प्रदेश ने इस पोस्ट के लिए निकाली है। और थर्ड ये डिपेंड करती है डिफ़िकल्टी लेवल ऑफ एग्ज़ाम। जो मेनली कट ऑफ के बारे में अगर हम बात करते हैं जनरल के बारे में, सो जनरल अनरिजर्व की अगर हम बात करते हैं तो 54.50 से लेकर 60.50 तक कट ऑफ जाने का अनुमान है। और उसी के बाद अगर हम बात करते हैं जनरल ईडब्ल्यूएस की, तो ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ जाने का अनुमान है 52.50 से 56.50 के बीच में। और अगर हम बात करते हैं एससी कैटेगरी की, तो एससी कैटेगरी में 42.50 से 48.50 तक जो है वो कट ऑफ जाने का अनुमान लगाया जा रहा है। वही अगर हम बात करते हैं एससी कैटेगरी की, एसटी कैटेगरी में क्या होता है हमारे 44.50 50.50 तक जो है वो कट ऑफ जाने का अनुमान है। अगर हम जनरल एक्स सर्विसमैन की बात करते हैं तो वहाँ पे 40 से 46 या 48 तक जो है वो कट ऑफ जाने का अनुमान है। सो ये जो कट ऑफ है ये मेनली Expected कट ऑफ है, जो कमेंट्स आ रहे हैं उसके बेसिस पे, उसके बिहाफ पे आप मोर अपडेट्स के लिए या फिर मोर क्लैरिफिकेशन के लिए आप जो है वो अपने अपने score according to the answer की जो है वो आप कमेंट कर सकते हैं, ताकि फ्यूचर में जो हम नई वीडियो पे इसके बाद आएंगे Merit list की, तो वो हम एग्जैक्ट जो है वो Expected कट ऑफ के बारे में हम आपको एक वीडियो लेके आएंगे। So more future.